हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में। मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों, अगर आपने naukri.com पर जॉब के लिए अप्लाई किया है और दोस्तों आपको वहां से कोई भी रिस्पांस नहीं आ रहा है, किसी भी एचआर की कॉल नहीं आ रही है, आप वेट कर रहे हो, आपने जब से प्रोफाइल अपडेट की है कोई भी आपको नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ऐसी कुछ टिप्स और ऐसी कुछ बातें बताने वाला हूँ जिन्हें दोस्तों अगर आपने अपनी नौकरी की प्रोफाइल पर अपडेट कर लिया तो दोस्तों आपकी प्रोफाइल से फिर आपको एचआर रिक्रूटमेंट के लिए कॉल भी करेंगे, ठीक है, और आपको वहां से रिस्पॉन्स भी आएगा अच्छे तरीके से। तो दोस्तों आइए अब ज्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और देखते हैं कि वो कौन कौन सी टिप्स हैं। तो दोस्तों देखिए, naukri.com पर अप्लाई करते टाइम यहाँ पर दो कैटेगरी के लोग होते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट कैटेगरी क्या होती है कि जैसे ही उन्होंने प्रोफाइल अपनी बनाई naukri.com पर, जैसे ही अपना RESUME अपलोड किया तो उसके बाद कुछ ही यहाँ पर कुछ ही दिनों के बीच बीच में एक दो कॉल्स आती हैं, उनकी जॉब लग जाती है। तो दोस्तों इसका क्या रीजन है वो भी आपको बताऊंगा। और दोस्तों सेकंड कैटेगरी वो होती है जो अपनी यहाँ पर प्रोफाइल को बनाते हैं लेकिन वो वहाँ पर वेट करते रहते हैं one month, two month, three month, four month, लेकिन उनको किसी भी एचआर की कॉल नहीं आती है जॉब के लिए। तो वहां पर क्या मिस्टेक हुई होती है वो भी इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट कैटेगरी के बारे में पहले देखते हैं। तो दोस्तों कैसे जल्दी कॉल होती है, तो देखिए सबसे पहली चीज तो ये है कि जब आपको पता है आपने जॉब लेनी है और आपने एक RESUME बनाया, आपने naukri.com पर एक न्यू प्रोफाइल बनाई, ठीक है, और वहां से कोई एचआर ऐसा था जिसको आपके लोकल एरिया में ही कोई जॉब चाहिए थी, ठीक है, तो वहां पर दोस्तों उसने क्या किया, आपकी प्रोफाइल को देखा, देन आपको कॉल की, देन आप सिलेक्ट हो गए। तो वो क्या था, वो एक ऐसी चीज क्लिक हो गई कि उसको चाहिए था लोकल लेवल पर कोई और उसे वो मिल गया, वो भी एक फ्रेशर मिल गया, क्योंकि फ्रेशर क्या होता है कि सैलरी कम लेते हैं अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस, तो उन्हें वहां पर मिल गया। तो ये फर्स्ट कैटेगरी है जिनको बहुत जल्दी जॉब मिल जाती है naukri.com से। तो दोस्तों अब बात करते हैं सेकंड कैटेगरी के बारे में। तो सेकंड कैटेगरी क्या है कि कई लोग ऐसे उसमें होते हैं जो कि एक्सपीरियंस्ड होते हैं या फिर कई फ्रेशर्स भी उसमें इन्वॉल्व होते हैं। तो दोस्तों अब उसकी बात करते हैं। देखिए मैं जितनी भी चीजें आपको यहाँ पर इस कैटेगरी के लिए बताऊंगा तो दोस्तों मेरा वो पर्सनल एक्सपीरियंस है, क्योंकि मेरी जो अभी मैं जहां पर जॉब कर रहा हूं तो दोस्तों वो मुझे naukri.com से मिली थी। तो दोस्तों वो मैं आपके साथ सारा एक्सपीरियंस यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों देखिए, जैसे कि सबसे पहला पॉइंट आपको मैं एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ तो आपको थोड़ा डिटेल में अच्छे तरीके से समझ आएगा। दोस्तों देखिए, जैसे आप यूट्यूब पर किसी वीडियो को सर्च करते हैं, मान लीजिए आपने सर्च करना था कि how to get job in ये दिस दिस बैंक और दिस दिस कंपनी, ठीक है, तो आप उसके बाद क्या करते हैं, वहां पर फिल्टर लगाते हैं कि कुछ समय पहले ही कौन सी वीडियो अपलोड हुई है। अगर वहां पर आपके सामने आएगी कोई चार साल पुरानी वीडियो, तो क्या आप उसे देखोगे? बहुत सारे चांसेस कम है कि आप कहोगे यार ये वीडियो बहुत पुरानी है, इसमें पुराना प्रोसेस बताया होगा। तो आप ढूंढोगे कि जो वीडियो यहाँ पर वन मंथ पहले, फोर मंथ पहले या फिर वन वीक पहले अपलोड हुई है, मैं उसे ओपन करूँ और उससे देखूं, जिससे कि मुझे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरीके से क्या होता है, naukri.com पर भी जब हायरिंग करते हैं ना एचआर और कंपनीज, तो वो क्या लगाते हैं, वो फिल्टर लगाते हैं। तो दोस्तों फिल्टर क्या होता है कि जो प्रोफाइल अपडेट हुई है पिछले कुछ दिनों के बीच बीच में, मान लीजिए एक वीक के, टू वीक्स या फिर थ्री फोर वीक्स, तो दोस्तों अगर ऐसी उनको प्रोफाइल वहां पर फिर शो होती है, देखिए अगर देखिए कोई न्यू प्रोफाइल बनी है और उसकी प्रोफाइल में यहाँ पर दम है, मतलब कि उसकी प्रोफाइल में बात है वो जो कि जॉब वाले को वहां पर चाहिए, कंपनी को चाहिए, ठीक है, तो वो जब वहां पर फिल्टर लगता है कि न्यू जो अभी कौन से हैं फर्स्ट या सेकंड वीक वाले, तो वहां पर उनकी लिस्ट कर जाती है, ठीक है।
तो वहां पर उनकी प्रोफाइल रैंक कर जाती है, तो वो देखते हैं अगर RESUME उनका अच्छा लगता है तो दोस्तों उनको जॉब मिल जाती है। तो दोस्तों इसी तरीके से देखिए इसका आपके पास सोल्यूशन क्या है। तो अब आप कहोगे कि आपको तो यहाँ पर बनाए हुए छह महीने हो गए हैं, तो अब उसको आपको क्या नहीं बनानी पड़ेगी? ऐसा नहीं है दोस्तों। देखिए अगर आप naukri.com की ऐप को भी ओपन करेंगे ना, वहां पर भी लिखा होता है आप डेली एक बार उसे ओपन कीजिए। तो मैं आपको यहाँ पर कहता हूँ आपको क्या करना है, डेली अपनी यहाँ पर naukri.com की ऐप को एक बार ओपन करना है और उसके बाद अपनी प्रोफाइल को चेक करना है, ठीक है। उसके बाद उसे क्लोज कर देना है। और दोस्तों हफ्ते में दो बार आपको ये काम करना है कि आपको उसमें कुछ एडिटिंग करनी है, उसके बाद आपको अपनी प्रोफाइल को अपडेट कर देना है। तो अब एडिटिंग की बात करते हैं कि क्या आपको कुछ झूठ ही लिखते रहना है हर बारी, ऐसा भी नहीं है। कुछ चीजें वैसे ही ऐड करनी है, ऐसा भी नहीं है। आपको सिंपली क्या करना है, जैसे देखिए अभी आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे होगे, आपको क्या करना है, नॉर्मली आपकी की स्किल्स में जाना है जो कि आपके naukri.com पर होगी, अगर आप मोबाइल पर खोला हुआ है या फिर आपने पीसी पर खोला हुआ है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, की स्किल्स में जाकर आपको सिंपली वहां पर क्लिक करना है, उसके बाद वैसे ही नीचे सेव करना है। तो देखिए आपको लिख कर आ जाएगा प्रोफाइल अपडेटेड। तो दोस्तों इसका क्या मतलब है कि आपने वहां पर naukri.com पर गए, आपने उसे चेक किया, अपनी प्रोफाइल को अपडेट किया। तो दोस्तों अब क्या होगा, जो भी यहाँ पर रिक्रूटर जब सर्च करेगा आपकी प्रोफाइल के लिए, तो दोस्तों वहां पर अपडेटेड में आपकी भी आ जाएगी। अगर वो फिल्टर करेगा टू वीक्स या थ्री वीक्स वाला, तो आपकी प्रोफाइल वहां पर रैंक कर जाएगी और आपको कॉल आने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये तो होगी फर्स्ट ट्रिक जो आपको यूज करनी है प्रोफाइल अपडेट वाली। और दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर सेकंड के बारे में। देखिए यहाँ पर दोस्तों जब आप अपनी प्रोफाइल को मेंटेन कर रहे होते हैं, बना रहे होते हैं, तो आपको अपनी प्रोफाइल के जो कीवर्ड्स यूज करने हैं उन्हें ठीक यूज करना है। तो देखिए अगर आप यहाँ पर जॉब चाहते हैं कि डाटा एंट्री की जॉब मिले या फिर आपको अकाउंट्स की जॉब मिले या फिर आपको बैंक में जॉब मिले, तो वहां पर आपको उससे रिलेटेड कीवर्ड्स ही डालने हैं जो कि आपको नॉलेज होगी, ठीक है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि कीवर्ड्स से जब सर्च किया जाता है, जब एचआर सर्च करते हैं तो आपके कीवर्ड्स वहां पर भी रैंक करवाते हैं, जैसे कि यूट्यूब की वीडियो रैंक होती है, ठीक है। तो आपको वहां पर देखिए अगर आपकी अकाउंटेंसी की जॉब है तो आप वहां पर कर सकते हैं कि आप अकाउंटेंट चूज कीजिए, ठीक है। फाइनेंस के रिगार्डिंग कुछ चीज़ें चूज कीजिए। अगर आप बैंकिंग है वहां पर आप सेल्स चूज कीजिए, ठीक है। वहां पर कुछ debit card, credit card knowledge, ऐसा कुछ चीज़ें यूज कीजिए, ठीक है। तो अगर आप राइट कीवर्ड यूज करेंगे अकॉर्डिंग टू योर प्रोफाइल दोस्तों तब भी आपके चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि आपको यहाँ पर जॉब मिले। तो दोस्तों ये तो होगी सेकंड चीज़ कीवर्ड्स। तो दोस्तों अब थर्ड चीज़ बहुत ही ज़्यादा मेन है, क्योंकि देखिए अगर आप कहीं पर लोकल भी जाते हैं अपनी जॉब लेने के लिए, किसी बैंक में जाते हैं, ब्रांच में जाते हैं, कहीं और जाते हैं, ऑफिस में जाते हैं, तो वहां पर सबसे पहली चीज़ कौन सी होती है, आपका RESUME. तो आपका RESUME बिल्कुल अच्छा बनाना चाहिए, इफेक्टिव होना चाहिए। और दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखिए, आपको किसी कैफे में जाने की जरूरत नहीं है कि वहां पर आप गए, कंप्यूटर कैफे में गए, उनसे कहा कि सर हमारा RESUME बना दो, क्योंकि दोस्तों उनके पास कुछ टेम्पलेट्स बनी हुई होती हैं, वो फटाफट से बनाकर बस आपको दे देते हैं, ठीक है, और पैसे ले लेते हैं। लेकिन दोस्तों आपका RESUME आपकी प्रोफाइल है, आप मतलब आप जिसके आगे जा रहे हो आप नहीं बोलोगे, आपका RESUME वहां पर बोलेगा कि आप वहां पर क्या जॉब, आपको क्या क्या चीजें आती हैं और आप उसके लिए कितने वैल्यूएबल हो। तो दोस्तों आपसे ज्यादा वो कैफे वाला आपके बारे में नहीं जान पाएगा। तो दोस्तों इसलिए RESUME आपको खुद डिजाइन करना है, खुद बनाना है। तो दोस्तों कैसे बनाना है, अगर आप बैंकिंग के लिए ढूंढ रहे हो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में उसकी वीडियो मिल जाएगी, अगर आप अकाउंट्स फील्ड के लिए ढूंढ रहे हो उसकी भी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों अगर आप किसी और फील्ड के लिए भी यहाँ पर चाहते हैं कि आपको RESUME का नहीं पता चल रहा है तो दोस्तों आप उसका भी कमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने इन दोनों वीडियोस को देख लिया तो आपको बहुत आइडिया लग जाएगा और आप किसी भी RESUME को, अपनी प्रोफाइल को अच्छे तरीके से बना सकते हैं। तो दोस्तों naukri.com पर तो देखिए क्या होता है कि बहुत ईजी एक चीज है कि जब भी एचआर आता है उसको सामने ही ऑप्शन मिल जाता है RESUME डाउनलोड करने का। तो सबसे पहले तो आपका RESUME डाउनलोड होता है और दोस्तों अगर आपकी प्रोफाइल के साथ और जो उसको जरूरत है, जो जॉब की स्पेसिफिकेशंस है वो दोनों मैच कर जाती हैं, ठीक है। जैसे कि अगर उसको जरूरत थी कि वो किसी अकाउंट को हैंडल करे या फिर अपने मंथ लास्ट में एक बैंक स्टेटमेंट अच्छे तरीके से बना कर दे और आपने अपनी प्रोफाइल में अपने RESUME में दोनों में, ठीक है, आपने ये चीजें मेंशन की हुई होंगी, तो दोस्तों वहां पर चांसेस बहुत ज्यादा है कि वो आपको कॉल करेगा, देन आप उसके लिए सिलेक्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों आपका क्या ये पॉइंट था, make your resume job specific. तो दोस्तों ये हमने थ्री पॉइंट्स कवर कर लिया और अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में। तो दोस्तों फोर्थ पॉइंट क्या है, देखिए जो आप यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पिक्चर को यूज कर रहे हैं naukri.com पर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इधर उधर की बातें नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने यूट्यूब पर ऐसी वीडियोस भी देखी थी जिसमें जो बताते हैं ना वो बहुत सारी चीजों को घुमाते रहते हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपको टू द पॉइंट चीजें बता रहा हूँ तो इसलिए डिटेल में समझिए। देखिए यहाँ पर अगर क्या है, आपने अपनी प्रोफाइल बनाई, उसमें आप कोई ना कोई प्रोफाइल पिक्चर तो यूज करेंगे ही। तो दोस्तों प्रोफाइल पिक्चर आपकी बिल्कुल एक फॉर्मल ड्रेस में और अच्छी होनी चाहिए जो कि आपकी वेल ड्रेस्ड लगे। ऐसा ना हो कि आपने वैसे आपने यहाँ पर गॉगल्स लगाई हुई हैं और वैसे ही आपने क्या किया, यहाँ पर अपनी फोटो को अपलोड कर दिया, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है। वो आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल हो या फिर आपका naukri.com हो या फिर कोई भी जॉब पोर्टल हो, तो आपको वहां पर जो आपकी पिक्चर यूज करनी है प्रोफाइल पिक्चर, तो दोस्तों वो एक जेन्युइन पिक्चर होनी चाहिए, फॉर्मल पिक्चर होनी चाहिए, ठीक है। तो आप जैसे मेरे चैनल की पिक्चर देखिए, ऐसी पिक्चर आपको यूज करनी है जो कि एक फॉर्मल और जेन्युइन पिक्चर लगे, जिसे देखकर रिक्रूटर को लगे कि हाँ आप एक नॉलेजेबल पर्सन हो और आप में कोई यहाँ पर डिसिप्लिन है, ठीक है। तो आपको ऐसी पिक्चर को अपलोड करना है। और देखिए अब तो naukri.com पर आपको वीडियो का भी यहाँ पर ऑप्शन है, तो अगर आप वीडियो बना रहे हो वो भी आपको सही एनवायरनमेंट में बनानी है, फॉर्मल ड्रेस में बनानी है, तब ही आपका उसका भी रिस्पॉन्स अच्छा आएगा और उसका इंप्रेशन ज्यादा अच्छा पड़ेगा किसी कंपनी या फिर किसी और भी ऑफिस पर। तो दोस्तों ये फोर पॉइंट्स कवर हो गया। तो दोस्तों अब फिफ्थ एंड लास्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं, जो मैंने आपको बताया था कि फाइव पॉइंट्स बताने वाला हूं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए फिफ्थ पॉइंट यहां पर है कि अब मान लीजिए आप कहीं पर जॉब कर रहे थे और अभी आप क्या हो, आप नोटिस पीरियड पर हो, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपका नोटिस पीरियड यहां पर है थ्री मंथ्स का, ठीक है, थ्री मंथ्स बहुत ज्यादा हो जाते हैं। अगर आपने अपने naukri.com पर ये आप अपडेट किया हुआ है कि थ्री मंथ्स की आप नोटिस पीरियड पर हो, तो दोस्तों चांसेस कम है कि आपको कंपनी के कॉल आए। तो आपको क्या करना है, वन मंथ वेट कीजिए या फिर one and half month wait कीजिए, उसके बाद आप उसमें अपडेट कर दीजिए कि आप वन मंथ के नोटिस पीरियड पर हो या वन एंड हाफ मंथ के नोटिस पीरियड पर हो। तो दोस्तों उससे क्या होगा, कंपनी को पता चल जाएगा यार कि ये बंदा ना यहाँ पर छोड़ने वाला है और अब हम इसे अपनी कंपनी में ले सकते हैं। तो दोस्तों इसका आपको प्लस पॉइंट रहेगा। और अगर आप वहां पर ही लिख देंगे, ऐसे अपडेट करते रहेंगे डेली कि फिफ्टीन डेज आपके बाकी हैं वहां पर नोटिस पीरियड के, दोस्तों वहां से चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर तो आपकी कहीं पर जॉब है ही नहीं तो आप अवेलेबल फॉर जॉब हो तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। लेकिन नोटिस पीरियड वालों को मैं ये बात बता रहा हूं कि अगर आपका नोटिस पीरियड थ्री मंथ्स का, टू मंथ्स का है, आप तभी उसको अपडेट मत कीजिए। तो जब आपका रह जाता है ना वन मंथ का या उससे कम का, तब आप अपनी प्रोफाइल को अपडेट कर दीजिए कि आपका इतना नोटिस पीरियड रहता है। उसके बाद आप अपनी कंपनी को छोड़ने वाले हो तो जो भी रिक्रूटर आपकी प्रोफाइल को चेक करेगा देन वो आपसे कांटेक्ट करने के बाद आपको सिलेक्ट कर लेगा। तो दोस्तों ये वो फाइव पॉइंट्स से फाइव टिप्स थी जो आपको अपने यहाँ पर naukri.com पर सेटिंग करके रखनी है और उसके बाद दोस्तों क्या होगा, आपकी प्रोफाइल सिलेक्ट हो जाएगी। दोस्तों सबसे मेन पार्ट है आपके कीवर्ड्स, की स्किल्स एंड जो आपका RESUME है, ठीक है। तो ये तीन चीजों पर आपको अच्छे तरीके से वर्क करके रहना है। देन आपको डेली उसे ओपन करके एक बार देखते रहना है, अपनी प्रोफाइल को, अपनी मेल चेक करते रहना है। और दोस्तों जो मैंने आपको बताया कि आपको अपनी प्रोफाइल को अपडेट रखना है। अगर दोस्तों आपने इन सभी चीजों को कर लिया, और दोस्तों मैं एक चीज आपको रिकमेंड करता हूं, जरूर जाकर डिस्क्रिप्शन में आप उन दोनों वीडियोस को देख लीजिए जो मैंने बनाई हुई है RESUME के रिगार्डिंग, ठीक है। उन दोनों को मस्ट वॉच कीजिए, ठीक है। उसके बाद आपका RESUME अगर अच्छा होगा तो आपको जॉब मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। और दोस्तों अगर मेरी वीडियो से देखने के बाद किसी को जॉब मिल जाती है तो मुझे यहाँ पर बहुत खुशी होती है। और दोस्तों कैसी लगी है आपको मेरी ये वीडियो दोस्तों जरूर आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और यार वीडियो को बनाने में मेहनत लगती है तो एक बार यार लाइक कर देना, और हो सके तो वीडियो को अगर आपके ऐसे फ्रेंड्स हैं जिनको और भी यहाँ पर जॉब की रिक्वायरमेंट है तो उनको ये वीडियो शेयर भी कर देना। दोस्तों ऐसी वीडियोस आपको यहाँ पर हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी। और दोस्तों अगर आप किसी बैंक में जॉब लेना चाहते हैं तो दोस्तों उसके रिगार्डिंग एक पूरी प्लेलिस्ट यहाँ पर मेरे चैनल पर है, डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा बैंक जॉब्स एंड इन्फॉर्मेशन, नीचे प्लेलिस्ट का लिंक होगा। दोस्तों आप उसे खोलकर भी चेक कर सकते हैं कि अगर आप किसी यहाँ पर पोर्टल से बिना ही यहाँ पर बैंक में डायरेक्टली जॉब लेना चाहें तो कौन कौन से तरीकों से आप ले सकते हैं, उसमें सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, ठीक है। दोस्तों ऐसी और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे ऐसी और भी नई वीडियोस के साथ, तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।